हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हो? स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 3.2 क्वेश्चन नंबर 4। लिखा हुआ है how many sides does a regular polygon have. Regular polygon की क्या निकालनी है साइड। आपके दिमाग में क्या क्लिक करना चाहिए? फॉर्मूला, जो इससे पहले वाले क्वेश्चन में, या फिर नंबर ऑफ साइड्स का फॉर्मूला क्या होता है? नंबर ऑफ साइड्स का फॉर्मूला होता है number of sides is equal to 360 divide by exterior angle, divide by exterior angle. पर इस क्वेश्चन में थोड़ा सा चेंज है। क्या लिखा है? How many sides does a regular polygon have if each of its interior angle is 165 degree. अगर उसके हर इंटीरियर एंगल का सम 165 है तो हमको मालूम है इंटीरियर और एक्सटीरियर एंगल का सम क्या होता है 180, क्योंकि वो आपस में क्या बनाते हैं? Linear pair. तो हमको क्या निकालना है? हमको इंटीरियर गिवन है और हमको निकालना है एक्सटीरियर है। तो हम एक्सटीरियर एंगल निकालेंगे पहले। कैसे? हम एक एक्सटीरियर एंगल निकालेंगे। Exterior angle is equal to 180 minus 165। क्यों 180 से क्यों माइनस कर रहे हैं? क्योंकि बच्चों मैंने आपको अभी एक डायग्राम बना के दिखाया था कैसे। मान लो ये हमारा ये इंटीरियर है, ये एक्सटीरियर है, और इंटीरियर और एक्सटीरियर एंगल क्या बनाते हैं? लीनियर पेयर। इनका सम क्या होता है? 180। तो मान लो मेरे को ये गिवन है, इसकी वैल्यू निकालनी है, तो हम क्या करते थे? 180 से माइनस, तो इसलिए मैंने 180 से माइनस किया है। तो कंफ्यूज मत होना इस चीज में बिल्कुल भी। अगर कोई भी कंफ्यूजन अब भी रह गया है तो इससे पहले मैंने इस एक्सरसाइज को स्टार्ट करने से पहले एक वीडियो डाली थी एक्सटीरियर एंगल के मेजर वाली, उसको आप अच्छे से देख लेना, एकदम झक्कास समझ आ जाएगा। माइनस करते हैं, 10 में से 5 गया 5, 7 में से 6 गया 1, 15 डिग्री। हमारा एक्सटीरियर एंगल का सम क्या आ गया? 15 डिग्री। चलिए अपने काम पे आते हैं, नंबर ऑफ साइड्स निकालनी है। नंबर ऑफ साइड्स इस फॉर्मूले में वैल्यू पुट कर दीजिए। Number of sides is equal to 360 divide by exterior angle 15 degree. काटने का काम है, 3 5 के टेबल से काट दो, 5 3 जा 5 7 जा 5 2 जा, 3 के टेबल से कट जाएगा, 3 2 जा 6, 3 4 जा 12, 24 डिग्री। और ऐसा क्वेश्चन हमने किया था, मुझको याद नहीं आ रहा, पर हमने ऐसा क्वेश्चन किया था, सेकंड क्वेश्चन का सेकंड पार्ट था सेम यही। Thank you very much.